एक और सर्वे आया, बीजेपी की नींद उड़ाया, कांग्रेस की सरकार बनाया और केसीआर के होश उड़ाया। ये सर्वे आया है तेलंगाना पर, जहाँ इसी साल विधानसभा के चुनाव होने हैं और विधानसभा चुनाव से पहले जो तेलंगाना पर सर्वे आया है उसने भारतीय जनता पार्टी की नींद उड़ा दी है और इसके साथ ही कांग्रेस की सरकार बनने की संभावना जताई जा रही है। नए सर्वे में अनुमान है कि इस बार तेलंगाना में पहली बार कांग्रेस की सरकार बन सकती है और अगर ऐसा होता है तो राज्य के गठन के बाद से ऐसा पहली बार होगा कि तेलंगाना में कांग्रेस की सरकार बनेगी, क्योंकि जब से तेलंगाना बना है तब से केसीआर ही वहाँ के मुख्यमंत्री हैं। और अगर अब ऐसा होता है तो 2023 के विधानसभा चुनाव में सत्ता जो है वो परिवर्तित हो जाएगी और केसीआर को सत्ता से हाथ धोना पड़ेगा और कांग्रेस की सरकार बनने की संभावना जताई जा रही है। चलिए अब आपको आंकड़ों के जरिए समझा देते हैं कि आखिर जो सर्वे आया है उसमें किस पार्टी को कितनी सीटें मिलने का अनुमान है और जो बहुमत का आंकड़ा है उसको कौन सी पार्टी पार कर रही है। चलिए आपको आंकड़ों के जरिए समझा देते हैं। तो ये जो सर्वे आया है वो लोक पोल का सर्वे आया है, जहाँ तेलंगाना में इस साल के अंत में विधानसभा के चुनाव है, उससे पहले ये सर्वे आया है। तेलंगाना में विधानसभा की कुल 119 सीटें हैं, जो बहुमत का जादुई आंकड़ा है वो 60 सीटों का है। तो चलिए अब आपको बता देते हैं कि जो सर्वे आया है 2023 के विधानसभा चुनाव को लेकर के, केसीआर की जो पार्टी है बीआरएस भारत राष्ट्र समिति समिति उसको 45 से इक्यावन सीटें मिलने का अनुमान है, जबकि कांग्रेस के खाते में इकसठ से लेकर के सड़सठ सीटें जाने का अनुमान है। यानी बहुमत से कांग्रेस जो है वो आगे दिख रही है। अगर कांग्रेस को मिनिमम जो ये जो सर्वे आया है, मिनिमम भी अगर उसको इकसठ सीटें मिलती हैं तो कांग्रेस बहुमत को पार कर जाएगी और कांग्रेस की राज्य में सरकार बन जाएगी। अगर उसको सड़सठ सीटें मिलती हैं तो बहुमत से ये आंकड़ा थोड़ा ज्यादा बढ़ जाएगा। जबकि ओवैसी की पार्टी को तेलंगाना में छह से आठ सीटों पर जीत मिलने की संभावना है। बीजेपी को यहाँ जो है बड़ा झटका लगता हुआ दिख रहा है। बीजेपी को यहाँ महज दो से तीन सीटें मिलने का अनुमान है, जबकि अन्य के खाते में शून्य से एक सीट जाने का अनुमान है। अब आप जब इस टैली को देख रहे हैं ना, तो बीजेपी जो है चौथे नंबर पर है। दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी होने का दावा करने वाली भारतीय जनता पार्टी तेलंगाना में सर्वे की अगर आप माने तो चौथे नंबर पर खिसकती दिख रही है। यहाँ ओवैसी की पार्टी एआईएमआईएम भी बीजेपी को मात देती हुई दिख रही है, बीजेपी से आगे जाती हुई दिख रही है। और ऐसे में तेलंगाना के जो नतीजे, जो संभावना जताई जा रही है, जो सर्वे में अनुमान है, वो निश्चित तौर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की भी नींद उड़ाने वाली है, क्योंकि बीजेपी को यहाँ महज दो से तीन सीटें मिलने का अनुमान है। चलिए अब आपको 2018 के भी नतीजे बता देते हैं कि जब 2018 में विधानसभा के चुनाव हुए थे तो उस समय तेलंगाना में किस पार्टी की क्या स्थिति थी। अट्ठासी सीटों पर बीआरएस को जीत मिली थी और केसीआर मुख्यमंत्री बने। 19 सीटों पर कांग्रेस को जीत मिली थी। एआईएम, एआईएमआईएम को सात सीटों पर, भारतीय जनता पार्टी को तीन सीटों पर और अन्य को दो सीटों पर जीत मिली थी।
यानी अगर आप देखेंगे कि जो इस बार 2023 में भारतीय जनता पार्टी है, अगर उसको दो से तीन सीटें मिलती हैं तो उसको जो है ना बहुत घाटा हो रहा है, न ही फायदा। लेकिन एक बात तो तय है कि इन पाँच सालों में भी भारतीय जनता पार्टी तेलंगाना में अपना जो पैठ है, अपना जो वर्चस्व है, वो, वो बनाने में जो है वो फेल रही है। अब आप देखिए किस तरह से 88 सीटें 2018 में बीआरएस को मिली थी, लेकिन इस बार ये आंकड़ा घट करके 45 से इक्यावन हो सकता है, जबकि कांग्रेस को 2018 में 19 सीटों पर जीत मिली थी।
This is free to use in your videos.
अब कांग्रेस को इकसठ से लेकर के सड़सठ सीटों का फायदा होने का अनुमान है, यानी कांग्रेस के खाते में 40 से ज्यादा सीटें जो है वो जुड़ सकती हैं।
Thanks for watching.
40 सीटों का कांग्रेस को 40 से ज्यादा सीटों का फायदा होता हुआ तेलंगाना में कांग्रेस को दिख रहा है, जबकि एआईएमआईएम की स्थिति 6 से अगर 8 है तो उसकी स्थिति में कोई खासा बदलाव देखने को नहीं मिल रहा है। बीजेपी की स्थिति भी पहले की तरह होगी, अगर उसको दो सीटें मिलती हैं तो एक सीट का नुकसान होगा, अगर तीन मिलती हैं तो पिछली बार की तरह बीजेपी का जो आंकड़ा है वो तीन का ही रहेगा, जबकि अन्य शून्य से एक तो 2018 में दो सीटों पर उसको जीत मिली थी। लेकिन अब आप देखिए किस तरह से ये कांग्रेस का जो ग्राफ है वो बढ़ता जा रहा है। इसमें राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा, प्रियंका गांधी जिस तरह से एक्टिव हैं और मल्लिकार्जुन खड़गे के राष्ट्रीय अध्यक्ष बनने के बाद से जिस तरह से पार्टी दक्षिण भारत के राज्यों में अपनी पकड़ मजबूत कर रही है, कहीं ना कहीं वो उसका परिणाम दिख रहा है कि ये जो लोकपोल का सर्वे आया है उसमें तेलंगाना में कांग्रेस की सरकार बनने की जो है वो संभावना जताई जा रही है। कहाँ 19 सीटें थी 2018 में, लेकिन अब कांग्रेस धीरे-धीरे वो तेजी से बढ़ रही है। जबकि बीआरएस, आपको एक चीज और बता दें कि बीआरएस जो पार्टी है वो अभी ना इंडिया गठबंधन का हिस्सा है और ना ही एनडीए का। ऐसे में बीआरएस जो है वो केसीआर की पार्टी है, वो अकेले ही राज्य में जाएगी। लेकिन अब कांग्रेस जो है वो मजबूती से तेलंगाना में आगे बढ़ रही है और अगर ऐसा होता है तो ये कांग्रेस के लिए बड़ी बात होगी, क्योंकि इसी साल ये कर्नाटक में कांग्रेस को जीत मिली थी। अब अगर तेलंगाना में कांग्रेस की सरकार बनती है तो इस साल दूसरा ऐसा दक्षिण भारतीय राज्य होगा जहाँ कांग्रेस की सरकार बन जाएगी, क्योंकि कर्नाटक के विधानसभा चुनाव में भी कांग्रेस ने बड़ी मजबूती से वापसी की थी और बीजेपी को शिकस्त दी थी। लेकिन अब तेलंगाना में कांग्रेस जो है वो बड़ी खबर तेलंगाना से कांग्रेस के लिए निकल कर आ रही है, जहाँ कांग्रेस का, कांग्रेस की सरकार बनने की संभावना जताई जा रही है। चलिए अब वोट शेयर की भी बात कर लेते हैं कि आखिर किस पार्टी को कितने वोट मिलने का अनुमान है और 2018 की स्थिति क्या थी। आपको बता दें बीआरएस को उनतालीस से बयालीस फीसदी वोट मिलने की अनुमान जताया गया है लोकपोल के सर्वे में। कांग्रेस के खाते में इकतालीस से लेकर के चौवालीस फीसदी वोट का अनुमान है। एआईएमआईएम के तीन से चार फीसदी वोट का अनुमान है। बीजेपी के खाते में 10 से 12 फीसदी वोट जाने की संभावना है। अन्य के खाते में तीन से पांच फीसदी वोट जाने की संभावना है। अब आपको 2018 में भी बता देते हैं कि 2018 में जब विधानसभा के चुनाव हुए थे तो किस पार्टी को कितना वोट मिला था। 2018 में बीआरएस के खाते में छियालीस दशमलव आठ सात फीसदी, कांग्रेस के खाते में अट्ठाईस दशमलव चार तीन फीसदी, एआईएमआईएम के दो दशमलव सात फीसदी, बीजेपी के खाते में छह दशमलव नौ आठ फीसदी और अन्य के खाते में पंद्रह दशमलव शून्य दो फीसदी। अब आप ये आंकड़ों पर गौर करिए।
2018 में बीआरएस को छियालीस दशमलव आठ सात फीसदी वोट मिला था और इस बार बीआरएस के वोट शेयर में गिरावट देखने को मिल रही है। उनतालीस से बयालीस फीसदी ही बीआरएस का वोट जो है वो कम होकर के रह जाएगा। कांग्रेस को या कि कितना बड़ा फायदा होता हुआ दिख रहा है। अट्ठाईस दशमलव चार तीन फीसदी वोट जो है वो 2018 के विधानसभा चुनाव में कांग्रेस को तेलंगाना में मिला था। अब ये आंकड़ा इकतालीस से चौवालीस हो सकता है, यानी तकरीबन जो है आप तेरह फीसदी से ज्यादा वोट शेयर जो है वो तेलंगाना में कांग्रेस का बढ़ता हुआ दिख रहा है, इंक्रीज करता हुआ दिख रहा है। जबकि एआईएमआईएम का जो है वोट शेयर भी थोड़ी बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। पिछली बार दो दशमलव सात फीसदी वोट मिले थे, इस बार ये तीन से चार फीसदी हो सकता है। जबकि भारतीय जनता पार्टी के भी वोट शेयर में आपको बढ़ोतरी देखने को मिलेगी, जहां पिछली बार तकरीबन सात फीसदी यानी छह दशमलव नौ आठ फीसदी वोट शेयर बीजेपी का था, इस बार ये वोट शेयर दस से बारह फीसदी हो जाएगा, यानी तीन से पांच फीसदी वोट शेयर जो है वो बीजेपी के भी इजाफा हो सकता है। और साथ साथ अन्य पिछली बार अन्य उम्मीदवारों को जो है वो ज्यादा वोट मिले थे, पंद्रह दशमलव शून्य दो फीसदी, उनमें गिरावट देखने को मिलेगी।
This is free to use in your videos.
और यही जो अन्य का वोट है वो BJP, Congress और अन्य पार्टियों को शिफ्ट होता हुआ दिख रहा है।
Thanks for watching.
लेकिन ये जो सर्वे है, ये सर्वे निश्चित तौर पर जहां एक तरफ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की कोशिश है कि तेलंगाना में सरकार बनाई जाए, दक्षिण भारतीय राज्य जिस तरह से कर्नाटक बीजेपी के हाथ से खिसका है उसको किसी न किसी एक राज्य के बहाने जो है वो आ, अपनी पैठ को मजबूत की जाए। लेकिन ये तेलंगाना का जो सर्वे आया है निश्चित तौर पे भारतीय जनता पार्टी के लिए ये अच्छी खबर लेकर नहीं आया है, जबकि कांग्रेस के लिए बड़ी खबर लेके आया है। और कांग्रेस जो है वो तेलंगाना में सरकार बनाती हुई दिख रही है। और अगर ऐसा होता है तो निश्चित तौर पर दक्षिण भारत के एक और राज्य में कांग्रेस का खाता खुल जाए।